Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों आज मैं Diapulse therapy के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों जैसा कि यह Electrotherapy के पार्ट थर्ड वीडियो है। दोस्तों Electrotherapy के अंतर्गत diathermy, diapulse therapy, ultrasound therapy, infrared therapy, ultraviolet range आते हैं। दोस्तों इसके पहले मैं पार्ट वन में Electrotherapy क्या है यानी विद्युत चिकित्सा क्या होता है एंड पार्ट टू में डायथर्मी क्या होता है एंड ये पार्ट थर्ड वीडियो है, इसमें मैं Diapulse therapy के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, वेरी इंफॉर्मेटिव वीडियो है एंड छोटा ही वीडियो है बट आपके लिए नॉलेजेबल वीडियो है दोस्तों। एंड छोटे ही रूप में इसको मैं प्रस्तुत करूंगी, ज़्यादा लंबा नहीं ले जाऊंगी। तो दोस्तों चलिए जानते हैं Diapulse therapy क्या है। दोस्तों Diapulse therapy जो है यह एक विद्युतीय चिकित्सा की विधि है जिसमें विद्युत चुंबकीय ऊर्जा का उपयोग मुलायम ऊतकों एवं हड्डी की तीव्र सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। इसमें पल्स की आवृत्ति 80 से 600 तक होती है। इसमें चिकित्सा करने वाले उपकरण के हेड को चोटग्रस्त भाग के पास रखा जाता है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। इसकी भेदन क्षमता 15 से 20 सेंटीमीटर गहराई तक होती है। इसके द्वारा 15 सेंटीमीटर व्यास का विद्युत चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। उपचार की अवधि 10 से 15 मिनट की होती है। इसे दिन में एक या दो बार प्रयोग किया जाता है। इसमें उपचार 3 से 5 दिन तक किया जा सकता है। इसके प्रभाव क्या होते हैं? इसके थेरेपी से प्रभाव है सूजन को यह कम करता है, रक्त प्रवाह को बढ़ाता है, दर्द से आराम दिलाता है एंड मांसपेशी ऐंठन को कम करता है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो Diapulse therapy के बारे में। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में Ultrasound therapy के बारे में बताऊंगी एंड उसके बाद आपका infrared range and ultraviolet range के बारे में बताऊंगी। दोस्तों इस टॉपिक के खत्म होने के बाद डोपिंग के बारे में पूरे डिटेल में बताऊंगी। दोस्तों डोपिंग आप कभी भूल नहीं सकते, इस तरीके से बताऊंगी। और जितने भी टॉपिक अभी बचे हुए हैं आपके TGT, PGT, KVS, NVS, CLT grade के Physical Education के सिलेबस के अकॉर्डिंग जितना बचा हुआ है उन सबको मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा करूंगी। बस आप मेरे चैनल पे कंटिन्यू बने रहिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे मैं आ-, आगे वीडियो बना सकूं। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।